हेलो एवरीवन, आज की इस video में हम बात करेंगे कि powerpoint presentation में video इंसर्ट जो है वो कैसे करते हैं। तो आपने सिंपल पावर पॉइंट ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अगर आपके पास पहले की बनी हुई स्लाइड है तो आप वो ले सकते हो, जिसमें मैंने यहाँ से ये ओपन कर लिया है। अगर आपको स्लाइड बनाना नहीं आती होगी तो हमारी प्रीवियस वीडियोज़ में आप देख सकते हो, मैंने उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप स्लाइड बनाना सीख सकते हो। तो यहाँ पे जैसे हमने ये स्लाइड ओपन कर ली है, तो यहाँ पे इसमें बहुत सारी स्लाइड्स जो हैं वो बनाई हुई हैं, बट हमें जो है इसी स्लाइड के बाद एक और स्लाइड लेनी है जिसमें video इंसर्ट हो। तो आपने क्या कर देना है, वहाँ से स्लाइड ले लेनी है, न्यू स्लाइड में जाके यहाँ पे देखो टाइटल एंड कंटेंट वाली, तो यहाँ पे आप कोई भी क्लिक टू ऐड टाइटल, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो। जो video आप इंसर्ट कर रहे हो उस video से रिलेटेड आप यहाँ पे कुछ भी एक हेडिंग, एक इंट्रो जो है वो दे सकते हो। तो जैसे हमने यहाँ पे ये दे दिया, नीचे यहाँ पे एक इस तरह से आपने इंट्रो दे देना है। नीचे यहाँ पे देखो एक video का जो है वो आइकन यहाँ पे बना हुआ है, तो यहाँ पे मीडिया क्लिप पे आपने क्लिक करना है, इंसर्ट मीडिया क्लिप पे ये बना हुआ है। यहाँ पे आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में जितनी भी वीडियोस होंगी वो शो हो जाएगी। हमारे में यहाँ पे एक ही थी फिलहाल, हमने इसको लेके ओके कर दिया है। जैसे ही ये यहाँ पे ओके होके आ जाएगी तो यहाँ पे आपने ऑटोमेटिकली रखनी होगी तो ऑटोमेटिकली रखना, बट when we click रखना, जब हम क्लिक करेंगे तभी ये चलेगी। और ऊपर से यहाँ से प्ले फुल स्क्रीन कर देना है आपने, यहाँ पे जाके प्ले फुल स्क्रीन, ताकि पूरी स्क्रीन में आपकी दिखे जितना भी आपकी कंप्यूटर या लैपटॉप की डिस्प्ले है स्क्रीन में। उसके बाद आपने एनिमेशन में चले जाना है। एनिमेशन में जाने के बाद कस्टम पे चले जाना है। कस्टम पे जाने के बाद आपने ऐड इफेक्ट जो है उनको देने हैं, जैसे कि आप पहले वाली स्लाइड्स में देते थे। Video को इफेक्ट नहीं देना है आपने, सिर्फ जो लिखा होगा उसको देना है। उसके बाद डायरेक्ट आपने स्लाइड शो में चले जाना है और यहाँ से फ्रॉम बिगनिंग कर देना है। उसके बाद आपकी स्लाइड जो है वो चलना स्टार्ट हो जाएगी, प्रेजेंटेट होना स्टार्ट हो जाएगी इस तरह से। तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है, तो जो भी हमने इफेक्ट दिया होगा, जो हमारी video होगी वो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे ये, तो ये हमने साउंड यहाँ पे ऑफ रखी है, तो इसके साथ साथ साउंड भी आती है, जैसे आप, अ, मतलब जो video में, अ, ओरिजिनल साउंड होगी वो यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से आप जो है वो अपनी प्रेजेंटेशन पावर पॉइंट में video जो है वो इंसर्ट कर सकते हैं। Video के साथ साथ आप बता भी सकते हो खुद की वॉइस रिकॉर्ड करके। तो ये हो गया। उसके बाद ये तो हमारी पूरी स्क्रीन में चल रही है। अगर आपने पूरी स्क्रीन में video नहीं चलानी है तब आपने क्या करना है, जितनी सी आपने चलानी है साइड से इसको क्रॉप कर देना है। क्रॉप या स्मॉल जो भी आप करना चाहो वो कर सकते हो, जैसे हमने ये कर दिया। अब इतने से एरिया में ही मुझे प्ले करना है, तो हमने आपने इधर ऊपर ऑप्शन में चले जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद जो फुल स्क्रीन हमने टिक किया था उसको बंद कर देना है वहाँ पे क्लिक करके। अब उतने से एरिया में ही चलेगी जितना सा हमने सेलेक्ट किया था। ये देखो यहाँ पे आप क्लिक करो, video के बीच में क्लिक करो, यहाँ पे ये देखो आएगी तो वैसी, बट ये है कि video उतनी ही दिखेगी जितना सा हमने एरिया सेलेक्ट किया होगा। तो अगर आपको video अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और और ज़्यादा video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye.